नमस्कार दोस्तों, आज इस दिवाली के पावन पर्व पर मुख्य त्योहार 27 अक्टूबर 2019 को मनाया जाएगा। इसके अलावा दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी का पूजन का विधान है। इस दिन माँ लक्ष्मी की पूजा से आपके घर में सुख समृद्धि आती है। दीपावली से पहले लक्ष्मी पूजन के कुछ खास नियम है जिसे करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, आपके ऊपर अपार कृपा बरसती है। जैसे कि मुख्यतः आप अपने घर की साज सजावट से लेके माता की पूजा का विधान है। अगर आप दिवाली के दिन बिना कटा या फटा पीपल का एक पत्ता घर में ले आते हैं और उस पत्ते पर ओम महालक्ष्मी नमः लिखकर पूजा स्थल पर रख देते हैं, इससे माता की असीम कृपा आपके ऊपर बरसती है। इसी के साथ एक और शुभ महा उपाय है। अगर आप दीपावली की रात को माँ लक्ष्मी की पूजा से पहले लौंग और इलायची का मिश्रण बना ले, फिर इसको सभी देवी देवताओं को तिलक लगाएं। इस प्रयोग से आपको माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा प्राप्त होगी। इसी के साथ एक और शुभ उपाय है। दीपावली पर किन्नरों को मिठाइयाँ और पैसे देकर बदले में किन्नर से एक रुपये का सिक्का मांगकर अपनी तिजोरी में रख लें। गरीबी दूर करने के लिए यह उपाय बड़ा ही कारगर माना जाता है। इसी के साथ एक उपाय और जो कि काफ़ी शुभ माना जाता है। इस साल रविवार के दिन दिवाली है। इस दिवाली के दिन हो सके तो सफ़ेद रंग की वस्तुओं का दान करें तो माता की विशेष कृपा प्राप्त होगी। इसी के साथ एक अगला उपाय, बरगद के पत्ते पर हल्दी से स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर अपनी तिजोरी में रखें। इससे आपकी तिजोरी में धन बढ़ता चला जाएगा और माता की कृपा आपके ऊपर बरसती है। एक अगला उपाय जो कि काफ़ी शुभ माना जाता है, दीपावली की रात अपने घर में श्री यंत्र स्थापित करें और रात को कनक धारा स्रोत का पाठ करें। धन वृद्धि में यह उपाय बड़ा ही शुभ और सफल माना जाता है। तो माता को खुश करने के लिए ये उपाय अगर आप करते हैं तो आपको माता की असीम कृपा मिलती है और आपको धन धान से भर देंगे। जैसे कि कहा जाता है, अगर माता की पूजा करते हैं तो अपने घर की साज और सजावट का विशेष ध्यान रखा जाता है। अगर आप अपने घर के मुख्य द्वार पर अगर आम के पत्तों का तोरण, अशोक के पत्तों का तोरण या पीपल के पत्तों का तोरण लगाते हैं तो इससे घर के नेगेटिविटी ऊर्जा आपके समाप्त होती है और माता की कृपा बनी रहती है। इसी के साथ अगर आप अपने मुख्य द्वार या अपने दरवाजे के ऊपर माता का चरण पादुका लगाते हैं, जो कि माता का चरण पादुका आपके घर के अंदर की तरफ का इंडिकेशन करता हो, तो इससे माता का आगमन आता है, आपके पूरे साल माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है। इसी के साथ अगर आप अपने घर के मुख्य द्वार पर या अपने मेन दरवाजे के ऊपर स्वास्तिक का चिन्ह बनाते हैं और उस स्वास्तिक चिन्ह के ऊपर हल्दी का तिलक लगाते हैं तो आप इससे बीमारियों से निजात पाएंगे और माता की आपके ऊपर विशेष कृपा प्राप्त होगी। तो दोस्तों, ये रही आज दिवाली के पावन पर्व के अवसर पर आपको कुछ टिप्स हैं, जो अगर आप ये टिप्स को अपनाते हैं तो माँ लक्ष्मी आपके ऊपर विशेष कृपा प्राप्त होगी। और दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। और पूरा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।